स्वागत है आपको एक बार फिर से मेरे यूटूब चैनल पर तो आज कलास बारह के रसाइन भी ज्ञान अभिहास आठ है और अभिहास का नाम है डी एवम यफ बलाक के ततो का यह पहला भाग है तो आज से जो है डी बलाक और यफ बलाक के ततो के बारे में आज से हम लो चनकारी रखेंगे कि D-BLAG के ततों क्या होते हैं और YAB-BLAG के ततों क्या होते हैं इनकी समान विज़स्ताएं क्या होती हैं आज इस वीडियो में बताया जाएगा और आप सभी विद्यार्थी से अपने कापी में जरूर नोट कीजेगा जिससे आपका एक नोट्स भी बनता रहेगा तो यहाँ D-BLAG का दूसरा नाम क्या होता है तो D-BLAG के ततों को कौन से ततों कहते हैं संकरमड ततों कहते हैं कौन से ततों कहेंगे संकरमड ततों कहा जाता है तो D-BLAG के ततों किसे कहेंगे या संकरमर्ट तत्व किसे कहते हैं, ये परिछा में बहुत ही IMP कोशन है, हमेशा ये पूछा जाता है, तो संकरमर्ट तत्व क्या है, तो इसका उतर लिखेंगे, ऐसी तत्व जिनमें अंतिम इलेक्टरान जो हैं, किसमें जाएंगे, D उपकोस में प्रविश करता है, D बलाक करता है D बलाक के तत्व कहते हैं इसे संकरमर तत्व या टान जिसन तत्व कहते हैं तो समझ में आ गया होगा कि संकरमर तत्व क्या होता है मतलब वे तत्व होंगे जिनके अंती मिले टान कहां पे जाएंगे D उपकोस में प्रिवेस कर लेते हैं ऐसे ततो को डी बलाग के ततो भी कहा जाता है और इसे संकरमर ततो भी कहा जाता है तो इसे जो है संकरमर ततो का जो परिभासा बताया गया है इस परिभासा को अपने कौपी में क्या किजिए नोट का लिजिए अब हम लोग पढ़ेंगे डी बलाग ततों को आवर सानी में इ इसको जिसे आपको क्या होगा, अछे से यह समझ में आजाएगा, कि D बलाग के ततो कहाँ परिस्थित है, तो अभ यह जो बना हुआ है PRIrEID TIBEL है, इस PRIrEID TIBEL में हम लोग समझेंगे, कि D बलाग के ततो कौन-कौन से होते हैं, यह जो दो लाइन बना हुआ है यह दो पीला रंग का जो दिखाई देरा आप लोग को यह जो है यस बलाके ततो होते हैं किस बलाके यस बलाके ततो होते हैं और यह जो होते हैं यह पी बलाके ततो होते हैं और यह जो है डी बलाके ततो होते हैं और नीचे जो बना हुआ है दो लाइन आपको दिखाई दे रहा है, दो पंक्तियों में जो लिखा गया है यह यफ बलाक के ततो होते हैं, तो मतलब D बलाके ततो किसके किसके बीच में है तो period table देखने से पता चला है कि जो D बलाके जो ततो होते है वो Yes बलाके और P बलाके बीचो बीच में रखा गया मतलब मध में रखा गया है मतलब D बलाके ततो कहां पे रहते हैं तो यस बलाक के ततो और पी बलाक के ततो को बीच में जो रखा जाता है वह कौन से बलाक होता है डी बलाक के ततो होते हैं अब डी बलाक के ततो कहां से चालू होते हैं किस आवर्थ से देखेंगे यहां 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 देखेंगे यह कि 5-2, 6-2, 7-8 में 3 भाग हैं, कितने भाग हैं? 3 भाग हैं और यहां 1 B और डिका गया, 3-4-5-6-7-8-1-2 लिखा गया है, तो इसमें क्यों से बर गया है, मतलब 3 B का, 3 B का, 5 B का, 6 B का, 7 B का, 8 पाना पार, 3 भाग और यहां 1 B, 2 जो है, यह सब ही ततों जो हैं कौन से बलाग के हैं तो D बलाग के ततों हैं तो D बलाग समझ में आ गया होगा कि आवर सानी में कहां पे रखा गया है तो अब यहां पे लिख लेंगे कि संकरमर ततों या D बलाग के ततों जो हैं आवर सानी में किसके मध में है यस तथा पी बला के मध में रखा गया है जो आभी आपको पिरियाइडी टेबल दिखाया गया है तो उसमें पी बला के ततों कहां पे थे तो यस बला के ततों पी बला के मध में रखा गया है तो यहां लिख लिजे पहला जो है संकरमर ततों को आवर साणि में PS टत्था P बला के मध में रखा गया है इनहें तीसरा जो है 3B, 4B, 5B, 6B, 7B और 8 जो है आठ में कितने भाग बताए गया है तो 8 में जो है 3 भाग और 1st B तत्था 2B में रखा गया है मतलब इसी कहां पी रखा गया है आवर्षाणी में तो तीसरा का जो B है चोथा का B, पांचमा का B, छमा का B, सातमा का B और आठमा का जो तीन भाग था अभी आपको प्रियाइडी टेबल में दिखाया गया है और यह फश्ट B और सेकंड B में इसको रखा गया है तो D बलाक के ततो किस सानी में रखा गया है आवर्षानी किसकी इस्तती क्या है समझ लिए होंगे कि D बलाक के जो ततो होते हैं वो S बलाक के और P बलाक के ततो के बीचो बीच में रखा गया है अब हम लोग पढ़ेंगे डी बला के ततो के या संकरमर ततो के जो है गुण क्या है इसकी गुण क्या है अब गुण के बारे में हम लोग समझेंगे तो यहां सबसे पहले जो है आप सभी विद्यारती से हेडिंग को पहले नोट कर लेजिए कि डी बला के ततो या संकरमर तत के गुण और लिखने के बाद से हेडिंग नोट करने के बाद से यहां पर आठ जो है यहां पी गुण बताया गया है तो पहला यह इसका गुण क्या है तो सभी डी बलाके जो ततो होते हैं वो क्या होते हैं धातु होते हैं याद रखिएगा सभी जो डी बलाके जो ततो उनका जो योगी बनता है तो किस रंग का होता है रंगीन योगी को का क्या होता है निर्मार करते हैं तो दो जो है भौतिक गुण जो इसका समझ में आ गया होगा तीसरा जो है यह तत्व जो होते हैं अनचुमकी गुण परदसित करते हैं मतलब यह जो है डी बला के जितने भ किरिया को बेग को बढ़ा दे और किरिया के बेग को घटा दे वह कौन कार करता है उत्परेरक होता है तो यह सभी तत्व जो होते हैं वह उत्परेरक कार करते हैं पांचमा लिखेंगे यह संकर आयन बनाते हैं कौनसा आयन संकर आयन बनाते हैं आगे हम लोग चलके आगे अग बनाते हैं तो और अगला है इसमें धात्वी चालकता उपस्थित होती है मतलब डी बलाक के जो तत्व होते हैं उसके अंदर जो है धात्वी चालकता भी क्या होती है उपस्थित होती है और आठवा लिखेंगे यह यस तथा पी बलाक के धात्वों से क्या होते हैं अधिक कठ तो यहाँ पर आठ जो है क्या बताया गया संकरमण ततों का गुण बताया गया अभी और है 1911 मतलब 11 गुण आपको बताया जाएगा तो पहले यह अठ गुण को अपने काउपी में क्या किजें इसे नोट का लिजे यह इसे 60 स्क्रीन ले लिजे अपने काउपी में इसे हम लो आठमा हम लो पड़े हैं कि यस तता पी बलाक के जो धात होते हैं उस धात उसे अधिक टोर होते हैं मतलब जो डी बलाक के जो ततो होते हैं वह यस बलाक और पी बलाक के ततो से क्या होते हैं अधिक टोर होते हैं और यहां लिखेंगे नुगम क्या लिखेंगे इनके ग हातुं से क्या होती है अधिक होती है याद रखिएगा इसका समान गुन बताया जा रहा है तो इसे अपने कापी में जरूर नोट कीजिएगा और इसे दो बार पढ़िएगा आपको यह उतर सब याद हो जाएगा अगला लिखेंगे यह परिवर्तित समझक्ता प्रदर्सित क बनाते हैं जटिल मतलब कठोर कठीन जो कठीन से कठीन योगिक होते हैं यह बनाते हैं तो यहाँ पर टोटल जो है डी बलाके ततो यह संकरमड ततो का इगारह गुण बताया गया और यह इगारह गुण बहुत ही आसान बताया गया जिसे आपको तुरंद क्या हो जाए या डी बलाग के जो ततों हैं उसके परमुख लच्छन क्या है और इसके विस्यस्ताएं क्या है अब इनके बारे में समझेंगे तो अब यहां लिख लेंगे कि इस बलाग के ततों का समान इलेटानिक बिन्याज अब यहां से ध्यान दीजेगा यह कमपटीशन का भी यहां कोशन बन गया कि डी बलाग ततों का समान इलेटानिक बिन्याज क्या होता है तो डी बलाग का ततों का समान इलेटानिक बिन्याज जो होता है यन माइनस वन डी का पावर एक से लेकर के कहां तक दस तक मतलब डी के उपर जो है दस इलेटान होते हैं और इस के उपर जो है दो इल लैटान उपस्थित होते हैं इसको आप लोग याद रखिएगा तो यहां पर जो है डी के ऊपर जो है से ले कर कहां तक 10 और यहां लिखेंगे यन यहां यन चुट गया है यहां यन यस के पावर यन माइनस वन होता है इनके दो बाहता कोस जो होते हैं अधूरे होते हैं इनके जो दो बाहतम जो कोस होता है वो पूरा भरा नहीं होता है अधूरा होता है इनके बाहतो कोस में एक या दो इ इलेटान भी रह सकते हैं या दो इलेटान होते हैं मतलब एक और दो इलेटान किस पर रहा जाता है तो याद रखे का यस पर ही रहता है एक से ले करके कहां तक दो तक इलेटान रहते हैं तो यहां पर जो है यह माइनस वन का मतलब क्या है अगर यह यहन का मान 5 है यहां 5 रखेंगे तो यह किसमें से कम कर लेंगे 4 मतलब यहां 4 रहेगा अगर यहां पे 6 है तो यहां क्या रहेगा 5 रहेगा अगर यहां 3 है तो यहां क्या रहेगा 2 रहेगा मतलब एक कम रहना चाहिए मतलब यन जो है यहाँ यन में से यन माइनस वन जो है यह कम है मतलब यहाँ यन का मान जो रहेगा उसमें से यहाँ पर एक कम रहना चाहिए इसने यन माइनस वन डी के पावर वन माइनस दस मतलब अभी इलटानी बिन्यास जब निकाला जाएगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि N-1 का मतलब क्या है मतलब इसका मतलब है कि अगर यहां 5 में तक पहुँचे हैं तो यहां पे यह तीसरा रहेगा मतलब D जो रहेगा कि यहां पे रहेगा मतलब 3 और यहां 6 एगर है यहां पे 6 है तो यहां क्या रहेगा 5 रहेगा मतलब एक उसमें से क्या रहेगा कम हो जाता है तो समझ में आ गया होगा कि इलटानी बिन्यास का मतलब क्या है किस बलाके तो डी बलाके ततों का जो इलटानी बिन्यास यन माइनस वन डी के पावर एक से लेकर के कहा था दस तक और यन यस के पावर क्या होगा एक से लेकर के दो तक होता है अब हम लोग पढ़ेंगे संकरमर ततों की स्रेणियां क्या है कितने स्रेणि में इसको रखा गया है संकरमर ततों को कितने स्रेणि में रखा गया है तो याद रखेगा संकरमर ततों को जो है निम्ल स्रेणि जो रखा गया है तो यह चारो स्रेड़ी का पहले नाम याद रखेंगे, तो पहले हेडिंग को नोट का लिजे, संकरमर ततो की स्रेड़ियां, और यहां लिखें संकरमर ततो को जो स्रेड़ियां जो है, निमलिखित है, निमलिखित में स्रेड़ियों में विभ्यक्त किया गया है, पहला जो है जाएगा और अगला लिखेंगे तुरिती संकर्मड श्रेडी या इसको फाईब वीक कहा जाता है मतलब प्रथम संकरण, दुती संकरण, तिरती संकरण और चतुत संकरमड स्रेणी और इसे क्या कहते हैं छे डी स्रेणी कहा जाता है मतलब प्रथम संकरमड स्रेणी, दुती संकरमड स्रेणी, तिरती संकरमड स्रेणी और चतुत संकरमड स्रेणी मतलब संक्रमड ततो को कितने स्रेणी में विवक्त किया गया है तो संक्रमड ततो को चार स्रेणी में विवक्त किया गया है तो इसको आप प्रथम संक्रमड श्रेणी 9 कहके क्या कह सकते हैं 3D स्रेणी, 4D स्रेणी, 5D स्रेणी और 6D स्रेणी अब 3D स्रेडी में कौन-कौन से ततो आते हैं 4D में कौन-कौन से ततो आते हैं 5D में कौन आते हैं 6D में कौन-कौन ततो आते हैं और इसके इलेटानिक बिन्यास क्या-क्या होते हैं इनकी इलेटानि सनचना क्या-क्या होते हैं तो अब इनकी बारे में जो है हम लोग अध्यान करेंगे तो आज जो हम लोग पढ़े क्या क्या पढ़े संकरमड ततो किसे कहते हैं और संकरमड ततो को आवरसानी में किसी कहां पर रखा गया है और उनकी गुण क्या है संकरमड ततो के जो गुण क्या क्या है तो गुण जो ह ग्यारह गुण के बारे में बताया गया और हम लोग इस समय जो हम क्या पढ़ रहा है डी बलाग ततों के लच्छण पढ़ रहा है और लच्छण में जो हमारा दूसरा लच्छण है कि संकर्मत ततों की स्रेडिया कितनी है तो संकर्मत ततों की स्रेडिया कितनी बताया गया च क्योंकि यह live class आप के लिए ही चलाया जा रहा है तो आप जो है इतना ही वीडियो में बताया जाएगा अब हम लोग कल जो पढ़ेंगे प्रथम संक्रण स्रेडी या 3D स्रेडी क्या होता है और इसमें कौन-कौन से ततों जो हैं भाग लिये हैं कल के वीडियो में बताया तो आज जो है इतना ही अब मिलते हैं हम अगले भाग में तब तक के लिए सभी विडियार्थियों को नमस्कार